नमस्कार, मैं हूँ मोनालिसा। स्वागत है आपका दूरदर्शन किसान के इस खास कार्यक्रम वाद संवाद में। एक ऐसा कार्यक्रम जिसमें हम आमतौर पर किसानों, अधिकारियों, विशेषज्ञों और पत्रकारों के साथ खेती किसानी से जुड़े किसी गंभीर मुद्दे पर मंथन करते हैं। देश में कुल फोन कनेक्शन की संख्या 120 करोड़ को पार कर चुकी है और इनमें से बावन करोड़ मोबाइल फोन गांव में पहुंच चुके हैं। गांव से लेकर खेत खलिहान तक मोबाइल की घंटी इस तरह बजने लगेगी, शायद ही इसका अंदाजा प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाली सरकार को भी रहा होगा, जिसने 21 जनवरी 2004 को किसानों की मदद के लिए किसान कॉल सेंटर की नींव रखी। अगर किसी किसान के मन में खेती से जुड़ा कोई सवाल आता हो तो उसे जवाब के लिए कहीं धक्के खाने, पैसा और समय गंवाने की जरूरत नहीं। वो अपने खेत से ही किसान कॉल सेंटर पर फोन कर अपने सवाल, अपनी समस्या का समाधान पा सकता है। ऐसा वह साल के तीन सौ पैंसठ दिन सुबह छह बजे से रात दस बजे तक कर सकता है। पर क्या वाकई किसान कॉल सेंटर सवालों का सही जवाब दे पाते हैं? कैसा रहा इनका बीते डेढ़ दशक का सफर? क्या समय के साथ इनमें कुछ बदला है? ऐसे ही कई सवालों का जवाब आज हम वाद संवाद में पाने की कोशिश करेंगे। इसके लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय में संयुक्त सचिव श्री पवन बोरठाकुर,
नमस्कार।
निदेशक नीरज सुनेजा,
नमस्कार।
कॉल सेंटर का संचालन करने वाले इफको किसान के मुख्य संचालक श्री एस एस कुकरेजा।
नमस्कार।
और वरिष्ठ कृषि पत्रकार और दैनिक जागरण के उप ब्यूरो प्रमुख श्री एस पी सिंह। आप सभी का दूरदर्शन किसान पर स्वागत है। इनके साथ ही स्वागत है दूर दराज से आए उन किसानों का जिनका ये चैनल है, जिनके लिए ये कार्यक्रम है। तो बातचीत का सिलसिला शुरू करने से पहले आइए देखते हैं ये खास रिपोर्ट।
ये है Kisan call centre. Call centre यानी ऐसी जगह जहां पर किसान फोन करते हैं और अपनी समस्या रखते हैं। इन किसानों को उनकी परेशानी का हल विशेषज्ञ देते हैं। इन केंद्रों पर फोन करने पर किसानों का कोई पैसा खर्च नहीं होता। ये सेवा पूरी तरह से निशुल्क है। खेती किसानी के लिए मौसम की जानकारी बहुत अहम होती है।
मानसून कब आएगा, बारिश कब होगी, पाला कब पड़ सकता है, इन सवालों के जवाब बड़ी आसानी से किसानों को मिल जाते हैं। किसान इस सेवा के जरिए सरकारी सेवाओं जैसे फसल बीमा योजना, सॉइल टेस्टिंग जैसी चीजों की जानकारी भी हासिल कर सकते हैं। साथ ही किसानों को इन केंद्रों के माध्यम से नवीनतम कृषि तकनीकों की जानकारी दी जाती है। ये टेलीफोन सेवाएं किसानों को फसलों में लगने वाले रोग एवं कीड़ों के बारे में जानकारी देती हैं और ये भी बताते हैं कि किसान उनसे फसल का बचाव किस तरह कर सकते हैं। अगर फसल में कीड़ा लग गया हो तो उस पर किस तरह नियंत्रण पा सकते हैं। ये कॉल सेंटर 22 भाषाओं में सुबह 6 बजे से रात 10 बजे तक काम करते हैं। पूरे साल काम करने वाले ये कॉल सेंटर सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अपनी सेवाएं देते हैं। ये कॉल सेंटर रोजाना औसतन 24,000 कॉल सुनते हैं और जवाब देते हैं। लेकिन अगर किसी कारणवश तत्काल उत्तर दिया जाना संभव ना हो तो इन केंद्रों से किसानों को फोन के जरिए जानकारी दी जाती है।
तो अभी आपने रिपोर्ट देखी, आइए बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं पवन कुमार बोरठाकुर जी से। सबसे पहले आपसे सवाल ये है कि जिस सोच के साथ कॉल सेंटर शुरू किया गया था लगभग डेढ़ दशक पहले, उन उद्देश्यों पर हम कहां तक पहुंच पाए हैं?
जैसे आपने अभी कहा है कि ये डेढ़ दशक का सफ़र है, तो मैं तो कहूँगा कि ये सफ़र काफ़ी सफल रहा।
जी। हम्म।
और अभी देखिए हम लोग का देश में जो 12 करोड़ का लगभग कोई किसान है, उसमें से हमको साल भर में कोई एक करोड़ का लगभग कॉल मिलता है।
जी। हम्म।
अभी हम लोग का फोर्टीन चौदह सेंटर्स हैं जिसको हम इक्कीस जगह में करेंगे और सारे स्टेटों को हम लोग कवर करते हैं।
जी। हम्म। जी।
और सुबह छः बजे से रात को दस बजे तक इसका सेवा उपलब्ध है। मतलब जिस उद्देश्य आगे रखा रखकर ये आ, सिस्टम बनाया गया था, आ, मैंने सोचा कि उसका लाभ आ, किसान लोग को हुआ है।
हम्म। जी। हम्म।
हम लोग ने जो इम्पैक्ट असेसमेंट भी किया है उसके जरिए भी पता चलता है कि किसान लोग जैसे मौसम के बारे में कौन सा खेती करना चाहिए, क्या कीटनाशक प्रयोग करना चाहिए, इसी तरह सरकार का क्या क्या स्कीम है, सरकार से क्या सहायता मिल सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे तरह से कोई कोई इंफॉर्मेशन जानकारी जो लेना चाहते हैं उन लोग को मिल रहा है।
जी। हम्म।
तो इसी दृष्टि से मैं सोचता हूँ कि ये काफ़ी सफल रहा है।
जी, जी। बिल्कुल। कुकरेजा जी, आपसे जानना चाहेंगे कि किसान कॉल सेंटर में क्या कोई भी कॉल कर सकता है, फोन कर सकता है, या फिर इसके लिए रजिस्ट्रेशन भी कराना पड़ता है, क्या तरीका है?
अ, ये सेवा जो भारत सरकार द्वारा शुरू की गई कृषि मंत्रालय के सौजन्य से, ये सेवा बिल्कुल फ्री है और इसमें रजिस्ट्रेशन ऐसा नाम का रजिस्ट्रेशन नहीं कह सकते, बट ये ज़रूर है कि जब पहली बार जब भी किसान कोई कॉल करते हैं तो उनका पूरा उनका नंबर के साथ साथ उनकी जानकारी ले ली जाती है ताकि दोबारा जब भी वो करें तो उनको उनके पूरी जानकारी उस हमारे एजेंट को मिल जाए, जिससे वो उनसे एक पर्सनल टच एक साबित एक स्थापित हो जाता है।
जी। हम्म।
तो अदरवाइज रजिस्ट्रेशन वगैरह का ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है उसमें।
हम्म हम्म।
कोई भी किसान, I mean anyone is welcome to call.
जी बिल्कुल। साथ ही बोरठाकुर जी ये बताएं कि जो किसान कॉल करते हैं उनके सवालों का उन्हें सही जवाब मिल रहा है या नहीं, क्या इस पर भी किसी तरह से नजर रखी जा रही है? क्योंकि ये काफी मायने रखता है किसानों के लिए, वो कोई सवाल अपनी समस्या लेकर आ रहा है तो उसे सही जवाब मिल रहा है या नहीं, क्या इस पर नजर रखी जाती है?
आपने एक अति महत्वपूर्ण प्रश्न उठाई है, लेकिन इसमें कोई संदेह करने का कोई मौका नहीं है।
जी।
मतलब हम लोग का जो किसान काल सेंटर है और जो लोग किसान कॉल करने से फ़ोन पकड़ता है उसका जवाब देता है, वो लोग काफ़ी एजुकेटेड है।
हम्म। हम्म हम्म।
वो लोग Agriculture में का ग्रेजुएट होता है, Agriculture का पोस्ट ग्रेजुएट होता है और ये काम में ज्वाइन करने के बाद उन लोग को ट्रेनिंग भी दिया जाता है, उन लोग को ओरिएंटेड किया जाता है।
जी। हम्म। जी।
तो इसलिए गलत जवाब देने का सवाल नहीं होता है, because वो किसानों को हेल्प करना चाहिए, वो मनोभाव उन लोग का भी है, तो वो लोग करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। जी। जी जी।
फिर भी अगर कोई किसी ने अगर कोई गलत जवाब दिया होगा, उसके लिए हम लोग का कोई एक सिस्टम रहना चाहिए देखने के लिए।
हम्म। हम्म हम्म। ठीक।
हम लोग का इसलिए जो जवाब देता है उसका रिकॉर्ड रहता है और हर महीना हम लोग को सैंपल टेस्टिंग करता है कि सवाल क्या था, जवाब क्या है।
हम्म हम्म। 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 जी जी बिल्कुल।
ये किसानों के साथ जो बात करता है उसका थोड़ा संक्षिप्त करके उसका एसएमएस भी भेजता है, तो किसानों का साथ वो रिकॉर्ड भी रहता है कि जवाब क्या सलाह दिया।
हम्म। जी। ठीक है, बिल्कुल, तो इसके लिए भी एक व्यवस्था बनाई हुई है।
तो इसी दृष्टि से व्यवस्था बनाई है।
जी सुनेजा जी, अब आपसे जानना चाहूंगी, जैसा बताया बोरठाकुर जी ने जो कि जो कॉल सेंटर में जवाब देते हैं वो काफी अनुभवी लोग हैं, लेकिन कई बार ये भी हो सकता है कि सवाल पूछा गया है और जवाब तत्काल देना जो है वो संभव नहीं है, तो ऐसे में जो कॉल सेंटर में जो जवाब देने वाले लोग हैं अगर उनके पास उस वक्त सवाल का जवाब नहीं है तो ऐसे में क्या होता है?
आपने बहुत ही अच्छा सवाल उठाया और ये पूछा कि ऐसी स्थिति में हमारे जो फार्म टेली एडवाइज़र्स हैं जो किसान कॉल सेंटर में लगे होते हैं जवाब देने के लिए, वो यदि जवाब नहीं दे जा दे सकते तो क्या प्रक्रिया है।
जी।
ऐसे में सबसे पहले वो उस प्रश्न को अच्छी तरह से जानते हैं। यदि उसको उसका जवाब उनके पास नहीं है तो वो बताते हैं कि आपको ये इस सवाल का जवाब कहाँ से मिल सकता है। आवश्यकता होती है तो वो कृषि अधिकारी का नाम भी बताते हैं, उनका संपर्क नंबर भी बताते हैं और कई बार वो विशेषज्ञों से चर्चा करके या जो राज्य सरकार के कृषि अधिकारी हैं उनसे चर्चा करके स्कीमों आदि की जानकारी या कोई अन्य प्रश्न हो चर्चा करके वापस किसानों को फोन करके उसके बारे में बताते हैं।
जी।
एस पी सिंह जी, लगभग डेढ़ दशक पहले ये जो एक सुविधा किसानों के लिए शुरू की गई है Kisan Call Centre की, इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, जब यह शुरू किया गया तो इसका मकसद था किसानों तक प्रसार की जानकारी, एक्सटेंशन की जानकारी, सरकार की स्कीम्स की जानकारी पहुंचाना, किसान की क्वेरी, किसान की सूचना या उसकी शिकायत या उसकी जो उसको मन में था कि इसके बारे में क्या कौन जानकारी दे सकता है।
जी।
तो एक सरकार का एक कॉन्सेप्ट था कि लोगों तक कैसे पहुंचा जाए।
हम्म हम्म।
तो एक पहुंचने का, लोगों तक पहुंचने का, किसानों तक सीधे पहुंचने का एक साधन था।
जी। हम्म।
उसकी वजह यह थी कि हमारी स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की पूरी एक्सटेंशन प्रणाली ध्वस्त हो चुकी है।
हम्म।
आज भी बहुत ही अच्छी स्थिति में नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे किसी स्टेट गवर्नमेंट की है।
ठीक है। हम्म।
पहले किसी भी गांव में ग्राम किसान सहायक होता था, ग्राम सचिव होता था, एडीओ Agriculture होता था, एडीओ इंजीनियरिंग होता था, जो किसानों को खेत पर जाकर उनको उनके तरह की जो उनकी जानकारी, जो उनकी जरूरत होती थी उस तरह की जानकारी देता था।
हम्म। जी।
वो सारे व्यवस्था एक तरह से भंग हो गई है कमोबेश सभी स्टेट्स में। कुछ स्टेट्स में थोड़ी बेहतर है और ज्यादातर में बहुत खराब स्थिति है। लेकिन ये आके किसान के को जो सीधे टेलीफोन से जोड़कर एक साधन टेली से व्यवस्था की गई, उसमें बहुत कुछ फायदा तो देखा गया, लगा।
हम्म। जी जी। हम्म।
कॉन्सेप्ट वाइज आप देखने में बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
अभी डॉक्टर बोरा ने कहा कि एक करोड़ लोग कॉल करते हैं, एक करोड़ कॉल आती है साल में।
हम्म हम्म।
लेकिन हकीकत मैं बताऊं, अभी मैं इसके पहले आने से पहले कुछ आंकड़े देख रहा था, कुछ रिसर्च देख रहा था, कुछ अध्ययन देखा, तो उसमें यह पता चला कि 57% कॉल, यानी आधे से ज्यादा लोग जो कॉल करते हैं उसमें बताता है यह लाइन व्यस्त है, लाइन मिलती नहीं है।
जी। हम्म।
और जो मिलती है उसमें 25% यह बताया जाता है कि आप, हमारे पास ये जानकारी नहीं, आप फला जगह से पता कर लें।
हम्म हम्म।
और कहां बताया जाएगा?
हम्म।
स्टेट गवर्नमेंट के उसी प्रणाली पर जो प्रणाली पहले से ध्वस्त है, जिसके लिए ये बनाई गई है। तो पहले तो सबसे जरूरी बात यह है कि इस प्रणाली में हमारी सबसे बड़ी जरूरत है कि जो बैठे हुए लोग हैं, जो काल सेंटर पे बैठे हुए लोग हैं, वो प्रशिक्षित लोग होने चाहिए।
हम्म। हम्म।
उनको ये कम से कम बेसिक जानकारी हो।
जी। हम्म।
हम नहीं कहते कि साइंटिस्ट, और टेलीफोन पर कोई बहुत बड़ी साइंटिफिक जानकारी ना कोई ले सकता है ना कोई बताई जा सकती है।
हम्म। हम्म हम्म।
दूसरी बात, जब ये व्यवस्था की गई तो आपको याद होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बात कही थी, किसान कानों सुनी कम, आंखों देखी ज्यादा विश्वास करता है।
जी। हम्म। हम्म।
और उसी की उपज है यह चैनल, Doordarshan किसान की उपज वही है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म।
और प्रधानमंत्री जब यह लॉन्च हो रहा था तो बड़े गर्व के साथ पूरे देश के साथ पूरी दुनिया में कहा कि दुनिया का सबसे बड़ा खुला कृषि विश्वविद्यालय है ये DD Kisan.
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर क्यों? क्योंकि वो खेत पर जाकर किसान को दिखाता है कि एक्चुअल होता कैसे है, खेती में क्या दिक्कतें आती हैं, किन चुनौ जी।
ठीक है। हम्म हम्म। ठीक है, ये अलग-अलग माध्यम है और किस तरह से जो किसान कॉल सेंटर का जो माध्यम है उसको और बेहतर और क्या बदलाव किए जा सकते हैं, इस पर हम बातचीत में आगे आएंगे। लेकिन अभी आपने जो सवाल उठाए हैं उस पर मैं चाहूंगी कि कुकरेजा जी से मैं जवाब ले लूं कि बताएं कि सरकार की तरफ से, जैसा कि एस पी सिंह जी ने कहा कि ये कोशिश हुई कि सीधे किसानों से जुड़ा जाए, अब किसान क्या जुड़ने के लिए तैयार है, कितने किसान जुड़ने के लिए तैयार हुए हैं और उन्हें क्या फायदा मिल रहा है, क्या जवाब देंगे आप?
इसमें जैसा ठाकुर साहब ने बताया कि करीब करीब एक करोड़ कॉल प्रति वर्ष आती हैं।
हम्म। जी।
और इसके माध्यम जो किसानों को जानकारी चाहिए वो माध्यम बहुत हैं।
हम्म।
उनमें से किसान कॉल सेंटर एक माध्यम है जिसके द्वारा वो जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
जी। हम्म।
और हम लोगों ने जो आई मीन जो डायरेक्टिव है वो यही है कि हमारे जो एजेंट्स होते हैं वो ए, पूरे ट्रेंड होते हैं और न सिर्फ ट्रेंड होते हैं बल्कि क्वालिफाइड भी होते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है।
बीएससी ग्रेजुएट जो Agriculture ग्रेजुएट्स, एमएससी और कई कई पीएचडी भी हैं।
हम्म। हम्म।
और ये हो सकता है कि किसी व्यवस्था के कारण, मान लीजिए सुबह हमने पाया है कि सुबह आठ बजे से लेकर और ग्यारह बजे तक कॉल का वॉल्यूम बहुत रहता है।
हम्म।
अगर उस वक्त कोई भी कॉल करेगा तो हो सकता है देर आर चांसेस कि उस वक्त कॉल बिजी मिले, नहीं तो लोगों को कॉल मिल जाता है।
अच्छा। हम्म।
और मेरा ही मानना यह है कि करीब करीब नब्बे से पचानवे परसेंट जो कॉल हैं हम उसको आंसर कर पाते हैं।
हम्म।
पाँच से दस परसेंट कॉल ऐसी होती हैं जिसमें हमें एक्सपर्ट की जरूरत पड़ती है और वो हम आगे फॉरवर्ड करते हैं।
ठीक है। हम्म। हम्म। जी ठीक है।
जी।
बोरठाकुर जी ये बताएं कि जैसे कि अभी संख्या की भी बात हो रही थी, बावन करोड़ जो मोबाइल है वो गांव में पहुंच चुके हैं, इसके बावजूद जितने किसान अभी तक जुड़े हैं क्या उनकी संख्या उस तुलना में कम नहीं है? उस संख्या को बढ़ाने के लिए क्या किया जा रहा है? साथ ही जिस तरह की समस्या की बात हो रही है कि कॉल व्यस्त आते हैं, तो ऐसे में क्या इस इंफ्रास्ट्रक्चर को और, और बढ़ाने के प्रयास किए जा रहे हैं?
देखिए, अभी जो हम लोग का जो एक्सटेंशन सिस्टम है, हमको एक इंटीग्रेटेड व्यू लेना ज़रूरत होगा।
हम्म।
आप जैसे क्या इतना जितना है हम लोग का मोबाइल कनेक्शन, अभी हम लोग का किसान कॉल सेंटर एक पद्धति है, जैसे एम किसान, एम किसान एक दूसरा पद्धति है।
हम्म। हम्म।
तो एम किसान से मोबाइल मोबाइल फ़ोन से कैसे इंफॉर्मेशन उपलब्धि हो जाए, उसका कोई ऐप्स बनाया है तो उसका वो अलग सिस्टम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम लोग को सबको जोड़ के देखना है कि कोई अगर टेन परसेंट किसान किसान कॉल सेंटर से जुड़े हैं, बाकी कोई लोग एम किसान से होगा, कोई लोग आपका DD Kisan से देखेगा।
हम्म, हम्म।
और सबका ये है कि अभी आपका जो टीवी चैनल में देखता है वो लोग एक जनरलाइज इंफॉर्मेशन मिलता है उन लोग को।
ठीक है। हम्म। हम्म।
जब किसान कॉल सेंटर में पूछता है तो स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन उन लोग का, उनका उस किसान का जो प्रॉब्लम है, समस्या है, वो समस्या का समाधान मिलता है उनको।
हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म।
तो जो जैसे हमको सिंह साहब ने बताया कि फोन में तो कोई टेक्निकल बात नहीं होता है, तो ज़्यादातर सवाल तो टेक्निकल होता है।
हम्म। जी, जी।
अगर कोई लोग ने बताया कि मेरा ये खेत में ये प्रॉब्लम हुआ है, ये कीट हुआ है, इसमें क्या जवाब दूं, this is a pure very technical point.
हम्म। hmm. हम्म, बिल्कुल।
तो हमको ये उसको थोड़ा गंभीरता से देखना चाहिए कि हम लोग ने ये सिस्टम बना है और उसमें एजुकेटेड हाईली क्वालिफाइड लोग हैं और उन लोग को दिया है।
हम्म। हम्म।
मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ कि अभी हंड्रेड परसेंट परफेक्शन हो गया हम लोग का, हम लोग का आगे काफ़ी चुनौतियाँ हैं।
हम्म। जी।
और दूसरा क्या है जो जहाँ तक ये टेक्नोलॉजी आगे बढ़ेगा, नया नया खेत का पद्धति आएगा, नया नया सवाल भी पैदा होगा, तो उसका जवाब भी देना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। यानी कि ये जो प्रशिक्षण देने का क्रम है उसे लगातार जारी रखना पड़ेगा ताकि नई आधुनिक जो जानकारियां हैं वो दी जा सके।
जारी रहना है, आधुनिक है। और और जो बोलते हैं।
सुनेजा जी से जानना चाहूंगी कि ऐसे में किसानों की संख्या और बढ़ाने के लिए, किसानों के बीच इस इसे और लोकप्रिय बनाने के लिए प्रचार प्रसार किस तरह से किया जा रहा है?
Kisan Call Centre, एक तो इसकी सबसे ज़रूरी है माउथ टू माउथ पब्लिसिटी।
जी।
जो हमारे किसान इस Kisan Call Centre में फ़ोन करके जो जानकारी प्राप्त करते हैं वो अपने साथी किसानों को इसके बारे में बताते हैं।
हम्म।
और हमारी स्टडी रिपोर्ट्स में भी ये बात सामने आई है कि किसानों से किसानों के माध्यम से जो जानकारी मिली है सबसे ज़्यादा वो एक तरीका है किसानों तक इसकी पहुंच बढ़ाने का।
हम्म। हम्म। जी।
दूसरा, हमने भरसक प्रयास किए हैं कि हम प्रिंट मीडिया के माध्यम से, फोकस्ड एड कैंपेन के माध्यम से छोटे छोटे एड कैंपेन बनाकर हम प्राइम टाइम में उसको Doordarshan में चलाएं कि किस तरह से किसानों को Kisan Call Centre से फ़ायदा मिल सकता है।
हम्म। जी।
और हमारा ये अनुभव है कि ऐसे सब तरीके करने से हमारा कॉल का जो संख्या है वो बड़ी भी है।
हम्म। हम्म।
जब हमने शुरू किया था 2004 में तो हमारी कॉलों की संख्या बहुत कम थी, जो ग्रेजुअली बढ़कर अब जैसे बोरठाकुर साहब ने बताया कि एक करोड़ तक पहुंच गई है।
जी। हम्म।
ये सब इन्हीं प्रयासों का ही नतीजा है।
ठीक। बिल्कुल, यानी कि लगातार जो किसान हैं वो धीरे-धीरे जुड़ते चले जा रहे हैं और इस कॉल सेंटर का लाभ ले रहे हैं। एस पी सिंह जी, आप भी कुछ क्या सुझाव देना चाहेंगे कि किस तरह से और ज्यादा से ज्यादा किसानों को जोड़ा जाए Kisan Call Centre से?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि किसानों की कॉल अगर आती है, अगर मान सपोज की बिजी जाती है तो इस तरह की व्यवस्था होनी चाहिए कि जहां पर उनकी कॉल आए तो कम से कम रिकॉर्ड में आ जाए, उस पर रिंग बैक जाना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी।
अगर रिंग बैक कॉल जाएगी किसान के पास तो उसका विश्वास बढ़ेगा, भरोसा बढ़ेगा, क्योंकि किसान 24 घंटा फोन लेकर नहीं बैठा रहेगा कि हमें जानकारी लेनी है।
हम्म। जी।
खेत पे दुनिया भर की उसकी व्यस्तताएं रहती हैं।
हम्म।
उस व्यवस्था में इस होना ये चाहिए था, होना चाहिए कि जो भी कॉल आए उसको रिंग बैक यानी वापस फोन एक जरूर जाए किसान को, या एसएमएस जाए कि खाली होते ही आपको इतने देर में आपको फोन कॉल जाएगी या जानकारी दी जाएगी।
ठीक है। हम्म। हम्म, हम्म। ठीक।
अगर जरूरत, अगर जरूरी आ, समझते हैं तो आप एसएमएस भी कर सकते हैं। एसएमएस को भी लिया जाना चाहिए कि उनके जो संदेश आए सीधे टेलीफोन पे, और उस टेलीफोन के संदेश पर भी आप उस उसका जवाब दिया जाना चाहिए, सिर्फ बातचीत से नहीं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी।
अगर जरूरी है तो किसान निश्चित रूप से बातचीत करेगा वैज्ञानिक से, या जो भी काल सेंटर पे बैठा हुआ व्यक्ति है या जो भी साइंटिस्ट बैठा हुआ है वो बात करेगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
लेकिन उसके हर जवाब, उसको सबसे पहले तो ये भरोसा हो जाए कि हम यहाँ फोन करेंगे तो जानकारी मिलेगी, दूसरी सही जानकारी मिलेगी, तीसरा ये कि जितने भी लोग यहां बैठे हैं सिर्फ टालने की दृष्टि से नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो होता है भाई ये जानकारी मेरे पास नहीं है, आप अपने नजदीकी आप टेली रेडियो पर सुन लीजिए।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल, यानी कि किसानों में भरोसा जगाया जाए तब ज्यादा से ज्यादा किसान इस सुविधा से जुड़ेंगे और इसका लाभ ले पाएंगे।
भरोसा जगाने की जरूरत है।
फिलहाल यहाँ पर वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा वाद संवाद, मैं किसान बोल रहा हूं। आप बने रहें Doordarshan किसान पर।
हम आ रहे हैं आपके गाँव।
घूमते फिरते का कारवां पहुँच चुका है मथुरा में।
हम आ पहुँचे हैं कांगड़ा जिले में।
सामान्य ज्ञान के पूछेंगे सवाल।
वार्षिक पुष्कर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? इनमें से क्या जैविक रूप से नष्ट नहीं होता है? इसके लिए इनके पास चार ऑप्शंस हैं।
देखें घूमते फिरते रविवार सुबह सात बजकर तीस मिनट पर।
वाद संवाद में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम किसान काल सेंटर पर बातचीत कर रहे हैं। मैं किसान बोल रहा हूं। इस कार्यक्रम के दूसरे दौर में हम प्रवेश कर चुके हैं, लेकिन उससे पहले बातचीत को हम आगे बढ़ाएं, देखते हैं ये रिपोर्ट।
Kisan Call Centre जहाँ एक ओर किसानों की मुश्किलें आसान करने में जुटा है, तो दूसरी तरफ कुछ शिकायतें भी देखी जा रही हैं। किसानों की एक बड़ी मुश्किल ये है कि जब वो कॉल करते हैं तो नेटवर्क बिजी ही आता है। कई बार फोन करने पर भी नेटवर्क बिजी की ही ध्वनि उन्हें सुनाई देती है। कई किसान कहते हैं कि दूर दराज के इलाकों में नेटवर्क की ही समस्या रहती है और वो चाहकर भी फोन नहीं कर पाते। कहा जाता है कि एक कोस पर बदले पानी, चार कोस पर बदले वाणी, यानी देश में थोड़ी दूरी के बाद जुबान बदल जाती है, यानी एक समस्या भाषा को लेकर आती है। हमारे देश में कई तरह की भाषाएँ हैं और उनकी सैकड़ों बोलियाँ हैं, जैसे हिंदी भाषा में ही ब्रज, खड़ी बोली, अवधी, भोजपुरी, मगही, बुंदेली, ढूंढाड़ी, मारवाड़ी जैसी कई बोलियाँ हैं। गाँव में रहने वाले किसान मानक हिंदी के बजाय इन बोलियों और उपबोलियों का उपयोग करते हैं, जबकि वैज्ञानिक जिस तरीके से बात रखते हैं उसमें मानक भाषा का ही प्रयोग होता है। इससे किसान जो अपनी दिक्कत का हल अपनी जुबान में ही समझना चाहता है, वो मानक भाषा का प्रयोग होने से बात को पूरी तरह से समझ नहीं पाता। ये भी देखने में आया है कि किसान अपनी समस्या को ठीक से वैज्ञानिक के सामने नहीं रख पाते हैं। इसके लिए एक सुझाव ये दिया गया है कि वीडियो कॉलिंग और व्हाट्सएप जैसी ऐपों का प्रयोग किया जा सकता है। किसान अपने रोगग्रस्त पौधे या फसल का फोटो खींचकर भेज दें तो वैज्ञानिक बहुत आसानी से उसकी दिक्कत को समझ सकते हैं, या फिर वो वीडियो कॉलिंग के माध्यम से अपनी समस्या को और अधिक आसानी से रख सकेगा।
तो आपने रिपोर्ट देखी, आइए बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। बोरठाकुर जी, जैसे की बात हो रही थी कि कई बार किसान अपनी समस्या को ठीक तरीके से बता नहीं पाता है, समझा नहीं पाता है, तो इसे देखते हुए वीडियो कॉलिंग या फिर फोटो भेजने के बारे में क्या कुछ योजना बनाई जा रही है, क्या ऐसी भी व्यवस्था बन सकती है?
तो अभी तो फिलहाल ये वीडियो का फोटो का व्यवस्था नहीं है, वो हम लोग आगे का टाइम में सोच सकते हैं।
हम्म।
लेकिन जहाँ तक के सवाल का जटिलता और कठिनता का बात होता है, कभी-कभी टेक्निकल बातें कठिन होता भी है, लेकिन सब थोड़ी देर बात करने से समझता लोग समझ जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम लोग आगे देखेंगे, क्योंकि अभी क्या है, technology is a changing thing.
बिल्कुल।
अभी की दस साल पहले जो टेक्नोलॉजी उपलब्ध था, आजकल ये नहीं, आज अच्छा है, उससे बेहतर है और आगे भी और ज़्यादा अच्छा होगा।
हम्म। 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 जी।
तो अभी समय अनुकूल जो टेक्नोलॉजी उपलब्ध है, तो उसी के तरह के देख के किसान लोग का क्या आवश्यकता है और हम लोग का दूसरा मीडिया भी क्या है, क्या क्या तरीका से हम लोग किसानों का तरह पहुंच रहा हूँ, वो सब देख के हम लोग कुछ आगे करना जरूर होगा।
हम्म। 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 जी। हम्म। बिल्कुल। कुकरेजा जी, आप भी बताएं कि इस बदलती तकनीक के साथ किसान कॉल सेंटर को भी किस तरह से बदला जा रहा है। साथ ही कई किसान ये भी बताते हैं कि जिस जुबान का इस्तेमाल किया जाता है वो समझने में उन्हें मुश्किल हो सकती है, क्योंकि जो वैज्ञानिक प्रयोग में जिस भाषा का इस्तेमाल होता है वो किसानों की भाषा नहीं है। जैसे अगर, अगर उदाहरण के तौर पर ले ले कि मिट्टी शब्द को आसानी से समझते हैं किसान, लेकिन उसी को अगर मृदा या पादप कहा जाता है तो ये उनके लिए थोड़ी मुश्किल हो सकती है। तो ऐसे में इस अंतर को कैसे दूर किया जा रहा है?
आ, सबसे पहले तो मैं आपकी जानकारी में लाना चाहूँगा कि इसका यूएसपी, इस प्रोग्राम का सबसे बड़ा यूएसपी कि किसान जिस लैंग्वेज में बात करते हैं उनको उसी उन्हीं की भाषा में जवाब दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
पहली बात, मान लीजिए किसी कन्नड़ के किसी किसान ने फ़ोन किया तो उसको कन्नड़ में ही जवाब दिया जाता है, वो सीधा डेस्क उसी डेस्क पर जाता है।
हम्म। हम्म।
कर्नाटक से अगर कॉल आई है तो कर्नाटक वहीं पर लैंड करेगी और कर्नाटक का एजेंट ही उनको जवाब देगा। दूसरा जो आपने कहा, ये हो सकता है थोड़ा सा डायलेक्ट की प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे मृदा या मिट्टी, तो हम लोग समय समय पर उनको ट्रेनिंग देते रहते हैं कि ताकि जो हमारे किसान जिस भाषा में ये ये धीरे धीरे एक्सपीरियंस ही आ सकता है, वो भी समझते हैं कि जैसे जैसे किसान जो जिस भाषा में बात करते हैं तो हमारी कोशिश यही होती है, हमारे एजेंट्स को समझाते हैं उनको कि आप उनको उसी की भाषा में आप उनको जवाब दीजिए ताकि उनका कंफर्ट लेवल बना रहे।
जी। हम्म। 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 जी।
हमारा प्रयास है और आगे ही हम इसको जारी रखेंगे।
हम्म। जी, एस पी सिंह जी, आपकी नज़र में भाषा का सवाल कितना गहरा है?
देखिए, भाषा का सवाल तो इस हद तक गड़बड़ है कि आपने बिल्कुल सही सही कहा कि प्लांट को या फसल को पादप कहा जाता है, मिट्टी को मृदा कहा जाएगा।
हम्म। हम्म। जी।
छोटी सी बात, ये तो चलो बहुत कठिन है, इससे भी सिंपल बात बताऊं कि किसी किसान को से पूछिए, हमें लगता है ज्यादातर किसान ये जब भी वैज्ञानिक बात करेगा या इनके काल सेंटर पे बात किया जाए तो हमेशा बात करेगा नाइट्रोजन इतने, फास्फोरस इतने, पोटास इतने।
हम्म। हम्म। हम्म।
भैया वो नहीं जानता, वो सीधे सीधे नाइट्रोजन माने यूरिया जानता है। यूरिया बताओ कितना किलो डालना है, उसमें नाइट्रोजन कितना निकलेगा, ये आप वो कौन समझे, ये वो गणित नहीं समझना चाहता।
हम्म।
इसी गणित को समझने के लिए तो आपको फोन किया है भैया हमें पांच किलो नाइट्रोजन डालना है, कितना डालूं यूरिया। ये, ये समीकरण बताने की जरूरत नहीं है।
हम्म।
ये नाइट्रोजन को यूरिया में अगर बताया जाए भैया अगर आपको इतना है तो इतने नाइट्रोजन की जरूरत है, लेकिन इसके लिए आपको इतनी यूरिया, ठीक है, आप अपने नाइट्रोजन को कहिए, हो सकता है इससे किसान जागरूक भी हो, लेकिन आपको यह भी बताना होगा कि नाइट्रोजन के यूरिया में कितना नाइट्रोजन, किस कितनी यूरिया में कितना नाइट्रोजन मिलेगा और किस फसल को कितना नाइट्रोजन या किसी भी चीज की जरूरत है।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
तो भाषा संबंधित चीजों को एक तो दूसरी चीज, किसी भी काल सेंटर पे आप जब फोन करिए एकदम बिल्कुल रोबोटिक भाषा में बात करेंगे वो, हेलो मैं फलाने बोल रहा हूं, हाँ बोलिए जी हुजूर क्या बोल, मतलब ऐसी भाषा में बात करेंगे कि सामने वाला लगेगा यार कहीं और जगह फोन तो नहीं लग गया।
जी, जी। हम्म। हम्म।
तो इससे बचने की कोशिश करनी चाहिए।
जी। हम्म।
किसान बात कर रहा है तो थोड़ा उसकी भाषा में, उसके लहजे में, और इस तरह के लोगों की नियुक्ति होनी चाहिए उस सेंटर पर।
हम्म। हम्म।
जैसे सही कहा सामने की कुकरेजा साहब ने कि बिल्कुल अगर वहां से कर्नाटक से कोई कॉल आ रही तो कन्नड़ में जानी चाहिए, बंगाली में आ रही है तो बंगाल के डेस्क पे जाना चाहिए।
जी।
लेकिन बंगाल की डेस्क पे बैठा हुआ बंगाली व्यक्ति जो बंगाली भाषा बोलता है उसे बंगाली के उन चीजों का पता होगी किस तरह का टोन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब हरियाणा की, हरियाणा में भी हिंदी बोली जाती है, यूपी में भी हिंदी बोली जाती है और महाराष्ट्र में भी जो हिंदी बोली जाती है।
जी। बिल्कुल।
लेकिन अगर मान लीजिए मध्य प्रदेश का आदमी सुने हरियाणा को तो तो घबरा जाएगा कि यार ये क्या बोल रहा है, हरियाणा वाला बड़े प्यार से बोल रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन बोलने का लहजा तो किसान को समझ में आएगा और फ्रेंडली वो समझेगा कि कोई मेरे, कोई मेरे जैसा आदमी वहां बैठा हुआ है और मेरे घर का कोई छोरा है, बात कर रहा है और मेरी कोई जानकारी दे देगा।
ठीक है। हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
तो भाषा की
तो सुनेजा जी ये बताइए, क्या इस तरह की कोई प्रशिक्षण दी जाती है?
इस तरह की प्रशिक्षण सबसे पहली ज़रूरत है किसान कॉल सेंटर में।
हम्म।
जब भी हम फार्म टेली एडवाइज़र को लगाते हैं तो उनकी सॉफ्ट स्किल्स कि उन्होंने किस तरह से संबोधन करना है किसान भाइयों का, उन्होंने किस तरह से उन्हें ग्रीट करना है, उनकी समस्या पूछनी है, उनका स्वागत करना है कॉल सेंटर में, ये सबसे पहली ज़रूरत है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
जब हम प्रशिक्षण देते हैं तो सॉफ्ट स्किल्स हम कहते हैं, और उसमें हमारी मेरी समझ हर फार्म टेली एडवाइज़र को साल में दो बार सॉफ्ट स्किल्स पर ट्रेन किया जाता है टेक्निकल कंटेंट के अलावा, और इसका आकलन हम किसानों के माध्यम से भी करते हैं।
हम्म। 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 जी।
जो फार्म टेली एडवाइजर उन्हें किस तरह संबोधित कर रहे हैं, उनको किस तरह से जवाब दे रहे हैं, जवाब की क्वालिटी क्या है, इस पर हम किसानों से फीडबैक लेते हैं और उसके आधार पर हम किसानों का ज़रूरी प्रशिक्षण करवाते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये ये समस्या जो बताई है कि लोकल भाषा में हो, ये हमने भी महसूस किया है कि कई बारी वर्षा की बात की जाती है तो मिलीमीटर्स में की जाती है।
हम्म। हम्म। जी।
जी।
तो हमारा ये प्रयास है और धीरे धीरे हम इस ओर बढ़ रहे हैं कि हम जो लोकल भाषा में, लोकल टर्मिनोलॉजी में और किसान जिस भाषा को समझ सकता है उसमें संवाद किया जाए।
हम्म। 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 ठीक है। हम्म। बिल्कुल, बोरठाकुर जी बताएं कि इस भाषा को और सरल बनाने के लिए और मित्रतापूर्ण बनाने के लिए क्या प्रयास हो रहे हैं?
नो, ये तो प्रयास है। देखिए अभी हम लोग का फोर्टीन चौदह सेंटर्स में है।
हम्म।
अभी वो सेंटर में वही स्टेट स्पेसिफिक होता है।
हम्म।
जैसे वो हरियाणा का सेंटर चंडीगढ़ में होता है एंड मध्य प्रदेश का मध्य प्रदेश में होता है।
हम्म।
तो मध्य प्रदेश का लोग जब मध्य मध्य प्रदेश का लोग किसान जब फोन करेगा तो मध्य प्रदेश वाला सेंटर में लगेगा, तो मध्य प्रदेश वाला लोग ही जवाब देगा, तो उसमें थोड़ा है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
लेकिन वो ये सही है कि वो विज्ञान वैज्ञानिक को जो भाषा है, वैज्ञानिक को भाषा वो थोड़ा टेक्निकल ज़्यादा होता है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
लेकिन ये जब अभी Agriculture आगे साइंस का तरफ आगे बढ़ गया, अभी पहले वाला ये सोजा सिस्टम नहीं है, अभी टेक्निकल पॉइंट काफ़ी है, हम लोग का प्रोडक्टिविटी बढ़ाना है, तो इसलिए इतना स्ट्रेट टेक्निकल साइंटिफिक वर्ड्स का कभी कभी यूज़ करना पड़ता है।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
बट ये बात सही है कि जहाँ तक संभव है वो सहज भाषा में ही बोलना चाहिए।
हम्म। जी बिल्कुल। कुकरेजा जी ये बताएं कि किसान कॉल सेंटर जैसा कामकाज क्या दूसरे देशों में भी होता है, और अगर ऐसा है तो उसकी तुलना में हमारे यहाँ के कॉल सेंटर को आप क्या बताएंगे, वो कितने खास हैं?
आ, मैं समझता हूँ कि सबसे अलग एक जो उनको अलग करता है बाकियों से वो तो यही है कि हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो Agriculture के जो बच्चे जो पढ़े लिखे जो क्वालिफाइड आते हैं, और दूसरा धीरे धीरे जो हम टेक्नोलॉजी को उसमें ऐड करते जा रहे हैं, और क्योंकि हमें टेक्नोलॉजी को बड़ा सोच समझ के ऐड करना पड़ता है because हमारे जो ऑडियंस है वो किसान है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और अच्छी बात यह है कि जो सिंह साहब ने कहा मैं इनसे सहमत हूँ हालांकि, लेकिन उसका दूसरा पहलू ये भी है किसान अब वो तीस साल पहले वाला किसान नहीं है जो समझता नहीं कि नाइट्रोजन क्या होता है, वो जानता है।
जी। हम्म। ठीक। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं इनसे ये कहता हूं कि आप धीरे धीरे वो भी किसान भी आगे बढ़ रहा है, प्रोग्रेसिव किसान भी हैं और किसान भी यह बात जानता है, लेकिन फिर भी हमारी कोशिश ये रहती है कि उनको हम उनकी भाषा में ही हम उनके साथ चलें जिससे उनकी समझ अच्छी रहे।
जी। हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
और जहाँ तक टेक्नोलॉजी के मैं जब कह रहा हूँ कि हमें टेक्नोलॉजी बड़ी सोच समझ के यूज़ करनी पड़ती है इनके साथ ताकि इनका कंफर्ट बना रहे।
हम्म। हम्म।
जैसे हम एक मान लीजिए हम वेदर को हम सोचते हैं कि वेदर की हमारे पास कॉल करीब करीब 25-30 परसेंट मौसम संबंधी जानकारी आती है, तो वो जानकारी इनको मिलती है।
जी। हम्म।
अब उसका एक हम ये भी कर सकते हैं उसको हम ऑटोमेट कर दें, ऑटोमेट कर दें मतलब मान लीजिए किसान उस पर बटन दबाए, जिस डिस्ट्रिक्ट से बोल रहा है तो वो दबाए कि मैं यूपी से बोल रहा हूँ, स्टेट से बोल रहा हूँ, या अपना दबाया नंबर बताया और उसको स्टेट अवे उसकी जानकारी उनको अगले दिन की मिल गई।
हम्म। जी। हम्म। जी।
लेकिन क्या किसान इसके लिए तैयार होगा, ये हमें सोचना है।
हम्म।
अब हम अगर सच देखें तो अगर हम कभी हम खुद अगर बैंक में कॉल करें काल सेंटर पर, तो इतने ज़्यादा नंबर हमें डायल करने पड़ते हैं तो कभी हम खुद भी परेशान हो जाते हैं।
हम्म। जी।
आठ दस बार ये दबाओ, एक दबाओ, दो दबाओ, तीन दबाओ, चार दबाओ, तो शायद किसान, हम तो लोग तो चलो कर लेंगे, लेकिन किसान क्या उसके लिए तैयार है?
हम्म। ठीक है। हम्म। जी जी।
तो टेक्नोलॉजी के जो हम यूज़ करते हैं वो धीरे धीरे टेस्ट करके करते हैं ताकि किसान उससे कंफर्ट में आ जाए, बजाय इसके हम उसको डिस्कम्फर्ट में ले आए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
हमारी कोशिश ये रहती है।
बिल्कुल। तो चलिए किसानों की क्या राय है ये भी हम जरूर लेंगे। हमारे साथ इस कार्यक्रम में कई किसान भी मौजूद हैं, लेकिन सुनेजा जी एक सवाल आपसे ही, हमारे देश में महिला किसानों की अच्छी खासी तादाद है, क्या किसान महिलाएं भी अपनी आबादी के अनुपात में फोन करती हैं किसान काल सेंटर में?
आपने बड़ा अहम प्रश्न उठाया है।
हम्म।
अब मंत्रालय का प्रयास है महिलाओं को कृषि की मुख्य धारा से जोड़ने का।
हम्म।
जब हम महिलाओं को कृषि की मुख्य धारा से जोड़ते हैं और हमारा ये प्रयास रहता है कि हम सारी स्कीमों की, कार्यक्रमों की जानकारी और उनके फायदे महिलाओं तक पहुंचाएं, तो उनका भी एक जो जागरूकता का लेवल स्तर है वो काफ़ी बढ़ चुका है।
हम्म। हम्म। ठीक।
इसके नाते अब वो इतनी जागरूक हो चुकी हैं कि वो भी किसान काल सेंटर में फ़ोन करती हैं।
हम्म। हम्म।
हालांकि ये सच है कि एक परिवार में यदि पुरुष भी है और महिला भी है तो अधिकतर पुरुष ही कॉल सेंटर में कॉल करते हैं, लेकिन अब ये जानकारी रखने के लिए कि कितनी महिलाओं ने इस सुविधा का फायदा उठाया, हमने लिंग के आधार पर कालों का वर्गीकरण शुरू कर दिया है।
हम्म। जी। हम्म। अच्छा।
और अब हमारे पास पुरुष, हमारे किसानों ने कितनी कॉल करी, महिला किसानों ने कितनी कॉल करी, अभी हाल ही में हमने ये प्रयास शुरू किया है ताकि कॉल सेंटर में की जाने वाली कॉलों का वर्गीकरण हम लिंग के आधार पर कर सकें।
हम्म। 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 जी जी। एस पी सिंह जी, आपका आकलन क्या कहता है, महिला किसानों की क्या संख्या कम है और अगर ऐसा है तो क्या सामाजिक रूढ़ियां आड़े आती हैं, क्या वजह लगती है आपको?
निश्चित रूप से सामाजिक रूढ़ियां ही आड़े आती हैं।
हम्म।
दूसरा ये कि जब किसान, महिला किसानों की संख्या ही कम है तो उनसे ये अपेक्षा करना कि ज्यादा उनकी संख्या पुरुषों के बराबर होगी, ये तो बेमानी होगा इस तरह से सोचना।
हम्म। हम्म।
संख्या निश्चित रूप से कम है और मैडम ने कहा कि हम उसको देख रहे हैं कि कितने आ रहे हैं, वर्गीकरण करके आंकड़ा निकालने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
एक विषय हमें लगता है छूटता जा रहा है, जिस तरह से टेक्नोलॉजी तेजी से आगे बढ़ी है, चौदह साल हो गए यानी डेढ़ दशक पूरे होने को आ गए किसान काल सेंटर को, हमें इसको निश्चित रूप से वीडियोग्राफी में बदलना होगा आने वाले दिनों में, क्योंकि हमें लगता है जितने किसान बैठे हैं, जिनके पास भी टेलीफोन होगा, व्हाट्सएप यूज करते होंगे, निश्चित रूप से करते होंगे, वीडियो कॉल करते होंगे, फेसबुक यूज करते होंगे और करते ही हैं गांव के लोग।
हम्म। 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 जी जी। हम्म, ठीक है।
और अगर करते हैं, वो नहीं करते तो उनके बेटा करते हैं, उनका बेटी करती है, पढ़े लिखे लोग कर, मतलब करते हैं घर में लोग।
हम्म, हम्म।
हमें लगता है कि वो ज्यादा बेहतर होगा कि किसान से वीडियो कॉल के वीडियो कॉल करके किसान सेंटर पर सीधे बात करें कि हमारे खेत की हालत या हमारी फसल की हालत यह है, ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, या मेरे पशु की स्थिति यह है, इतना फीवर है या फीवर टाइप का लग रहा है, बुखार है, मुंह से झाग निकल रहा है या उसके पोक रही है, उसे मतलब ये सारी जानकारी वो उससे वीडियो के थ्रू देखे देखा जा सकता है और उसे बताया जा सकता है।
हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
हमें लगता है कि हम अभी बहुत पीछे हैं।
हम्म।
जिस तरह से 1988 में, सॉरी 2004 में माननीय अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने जिस तरह से शुरू किया उसको और तेजी लाने के लिए उसे एक कदम एक कदम आगे बढ़ना ही होगा, क्योंकि हमें लगता है हम पिछड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है।
और Kisan Call Centre को अगर वीडियो से लैस नहीं किया जाएगा तो हमें लगता है ये बहुत आगे तक जाने वाला नहीं है।
हम्म। जी। ठीक है। बोरठाकुर जी, इस पर क्या राय है आपकी जानना चाहेंगे, और क्या इस तरह की जो मांग है वो किसानों की तरफ से भी आपके सामने आ रही है? और जैसा कुकरेजा जी ने बताया है कि मौसम के हाल के बारे में हम पहले से किसानों को बता सकते हैं, इसी तरह बाजार की जानकारी जो हर किसान चाहता है ये दी जा सकती है। क्या इस तरह की मांगे किसानों के द्वारा भी रखी जा रही है? क्योंकि आपने बताया कि समीक्षा भी की जाती है और उसकी रिपोर्ट भी तैयार होती है, तो क्या इस तरह के सुझाव आए हैं?
तो मैंने पहले भी बताया कि हम लोग का जो एम किसान है वो, वो किसान एम किसान में हम लोग का कोई ऐप्स है और वो, वो इन ऐप्स को यूज़ करके किसान कोई फ़ायदा उठा सकता है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
जैसे आपको फसल बीमा योजना के बारे में, सिंचाई योजना के बारे में, मौसम के बारे में और मार्केट के बारे में जानकारी ले सकता है।
हम्म। हम्म। जी, जी।
अभी क्या है, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ता है, जैसे जैसे किसान भी आगे बढ़ता है, जैसे अभी कुकरेजा कुकरेजा जी ने बोला कि किसान किसान का भी कोई किसान निरक्षर होता है कि लेकिन कोई किसान ज़्यादा शिक्षित भी होता है, आजकल प्रोग्रेसिव Farmer भी होता है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
कोई किसान आपको साइंटिफिक टर्म्स अच्छा से समझ लेता है, कोई किसान नहीं समझता है।
हम्म। हम्म।
किसी के साथ स्मार्टफोन होता है, किसी के साथ ऑर्डिनरी फ़ोन भी होता है।
बिल्कुल।
तो हम लोग का जब सरकार की तरफ से कोई स्टेप लेना पड़ता है, इस सभी लोगों को ख्याल रख के करना पड़ता है कि स्मार्टफोन से क्या क्या सुविधा उपलब्ध होगा, ऑर्डिनरी फ़ोन से भी क्या क्या सुविधा उपलब्ध होगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन ये बात निश्चित है कि जब जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ता है, जैसे हम लोग का कृषि क्षेत्र का डिमांड जरूरत जैसे जैसे चेंज होता रहता है, हम लोग को भी ऐसे ऐसे कदम उठाना पड़ेगा।
ठीक है। हम्म। हम्म।
तो हम लोग इसे इसलिए थोड़ा ओपन माइंडेड होकर रहना पड़ेगा।
हम्म। जी बिल्कुल। तो चलिए, इस तरह से तैयारी है कि जिस तरह से तकनीक का बदलाव हो या किसानों की मांग और खेती किसानी में जिस तरह से बदलाव हो रहे हैं उस तरह से इस व्यवस्था में भी बदलाव किया जाए। लेकिन किसान क्या सोचते हैं, उनका अब तक का अनुभव कैसा रहा है, ये आइए अब जानते हैं। बहुत सारे किसान दूर दराज से आए हुए हैं यहाँ पर, उनके अनुभवों को यहाँ पर हम लेते हैं। तो आप में से कौन कौन अपना अनुभव बताना चाहेंगे? Kisan Call Centre का इस्तेमाल आप लोग इस सुविधा का, का इस्तेमाल करते हैं आप लोग? जी बिल्कुल। तो फिर ऐसे में कैसा अनुभव है बताइए।
अभी कुछ समय पहले मेरा भैंसा बीमार हो गया था, उसका बंद लग गया था गोबर का। तो मैंने आसपास के दस पाँच डॉक्टर बुलाए, तो डॉक्टर ने दवाई गोली दी। आखिर में वो यूँ कह के चले जा मैं कि भाई राम नाम पे ही है। तो एक हमारे मित्र थे, वे बोले यार एक काम तो करो, जाते ही रहा ही है, एक बार कॉल सेंटर में बात करके देख लो।
हम्म।
तो हमने कॉल करी तो उन्होंने हमें देसी नुस्खे बताए।
अच्छा।
हाँ, दो तीन, जैसे खाने का सोडा है या ऐसा, तो हमने वे दिए और हम जो है एक इफको का प्रोग्राम था उसमें चले गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने कि जो होगा सब हो गए, और जब हम वहाँ से आए तो उसका बंद हमें टूटा मिला।
हम्म।
तो मैं तो मानता हूँ कि बड़ा अच्छा फायदा हुआ मुझे तो, और किसान भी इसका फायदा उठाएं।
जी। बिल्कुल, ये तो बहुत ही अच्छा अनुभव बताया है आपने। कुछ और अनुभव आप बताना चाहेंगे? हम्म।
मैं राजकुमार बुलंदशहर से हूँ।
हम्म।
और जो भी मौसम की जानकारी है मैं वहाँ से इफको इससे कॉल सेंटर से लेता हूँ।
हम्म। हम्म।
और जो हमारी अनुदान की जो सुविधाएं हैं, इनका राज्य सरकार कौन सा अनुदान दे रही है, जैसे हमें रोटावेटर लेना होता है या कुछ लेना होता है, किसान लोगों को जानकारी नहीं होती तो हमें ये किसान सेंटर से मिल जाती है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। और बताएं आप लोग किस तरह का अनुभव रहा आप लोगों का और किस तरह की जानकारियां आप लोग चाहते हैं? हम्म।
मेरा नाम अंकित तेवतिया है, मेरा गांव गनौरा शेख है और जिला बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश से। मैं पूर्णतः चार साल से किसान कॉल सेंटर से जुड़ा हुआ हूँ और मैं जब भी कोई नई फसल लगाता हूँ या फसल में सिंचाई करता हूँ या सिंचाई के साथ साथ मुझे कोई उर्वरक भी लगाना होता है तो पहले मैं किसान कॉल सेंटर फ़ोन करता हूँ।
हम्म। जी। हम्म।
वैसे तो मैं वेदर रिपोर्ट पे अपना मौसम का जा, हाल जान लेता हूँ, लेकिन फिर भी उसको कंफर्म करने के लिए मैं किसान कॉल सेंटर फ़ोन करता हूँ।
हम्म। जी। हम्म।
वो मेरा फ़ोन उठाते हैं और मुझे बताते हैं कि आपके क्षेत्र में दो या तीन दिन के अंदर बारिश हो सकती है या नहीं हो सकती। जैसे कि दलहनी फसलें हैं, अगर उनमें हम लोग सिंचाई कर देंगे और सिंचाई के बाद दो या तीन दिन के अंदर बारिश होगी तो वो दलहनी फसल नष्ट हो जाती है, वो ख़त्म हो जाएगी।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इससे हमें बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। इसीलिए मैं किसान कॉल सेंटर फ़ोन करता हूँ और उनसे जानकारी लेता हूँ।
हम्म।
इससे मुझे भी फ़ायदा होता है और मैं चाहता हूँ और किसान भाई भी इसके साथ जुड़े ताकि उन्हें फ़ायदा हो।
हम्म।
और हमारे प्रधानमंत्री का जो सपना है कि किसान की आय दुगनी हो, मैं चाहता हूँ वो जल्द से जल्द पूरा हो जाए और किसान भाई लाभ हों।
जी। हम्म। बिल्कुल, तो तालियां हो जाए इस बात पे। बहुत अच्छी बात बताई है इन्होंने और अपना अनुभव बताया है। कुछ और बताना चाहेंगे आप, किसान कॉल सेंटर से क्या लाभ हुआ है?
मेरा नाम लटूर सिंह, मैं डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर यूपी का रहने वाला हूँ।
हम्म।
और मैं पशुपालन के बारे में मैंने कॉल सेंटर पर बात करी।
हम्म।
हमारी एक भैंस थी, उसका मिल्क फीवर हो गया।
हम्म।
और जैसे ही कॉल सेंटर पर से मैंने बात करी, वहाँ से मुझे सुझाव मिला कि उसका उसका जो दूध है उसको कम निकालो।
हम्म। अच्छा।
भैंस के ब्याने के बाद जब पहले पहले ब्यांत में मिल्क फीवर हुआ तो हमने काफ़ी पैसा डॉक्टरों को दिया और हम घर से भी परेशान रहे।
हम्म। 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 बिल्कुल।
और अगले ब्यांत में हमने उसका दूध कम निकाला। कॉल सेंटर पे जैसे ही हमने बात करी, हमने पूछी, उन्होंने बताया उसका दूध आधे से भी कम निकालो, उससे हमें लाभ मिला।
हम्म। हम्म।
उसके मिल्क फीवर अगले सीजन में नहीं हुआ। ये जो अब पिछले ब्यांत अब का जो ब्यांत गया है, हमें उसमें लाभ पूरा मिला कॉल सेंटर के माध्यम से।
जी। हम्म। जी।
मैं तो कहता हूँ कि किसान भाई किसी भी मतलब पशुपालन में किसी भी बीमारी के बारे में कॉल सेंटर पे फ़ोन करें और वैसे भी बहुत सारी जानकारियाँ जैसे थंदैला के बारे में, जूं, चीचड़ी, कलीली और उसके लीवर के बारे में, खान पान के बारे में जो समस्या आती है उसका समाधान कॉल सेंटर के माध्यम से।
हम्म। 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 ठीक है। हम्म। बिल्कुल, और ये जवाब आपको अपनी जुबान में मिली है, समझने में कोई दिक्कत नहीं हुई है?
अब समझने में कोई परेशानी नहीं हुई कैसी भी, और उन्होंने ऐसा नुस्खा दिया जिससे कि वो बिल्कुल फिट हो गई और वैज्ञानिक के साथ साथ देसी नुस्खे।
जी। हम्म। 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 जी बिल्कुल, यानी कि वैज्ञानिक के साथ साथ देसी नुस्खे भी बताया जा रहा है और बहुत ही आसानी से समझ भी पा रहे हैं किसान, उसे अपना रहे हैं और काफी फायदा भी उन्हें हो रहा है।
हाँ जी।
तो चलिए इसी तरह से और भी किसानों के अनुभवों को जानेंगे, किस तरह की और मांगे इनके सामने हैं ताकि किसान कॉल सेंटर से और लाभ इन्हें हो, इस पर बातचीत को भी आगे बढ़ाएंगे। लेकिन फिलहाल कार्यक्रम में वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा वाद संवाद। मैं किसान बोल रहा हूं, आप बने रहें दूरदर्शन किसान पर। कहाँ चलेगी शीतलहर, कहाँ पड़ेगी बर्फ, किधर गरजेंगे बादल, कहाँ खिलेगी धूप, किस इलाके पर है तूफान का साया और कैसे करें खेती।
देखिए कार्यक्रम मौसम खबर शाम पाँच बजे और सात बजकर तीस मिनट पर सिर्फ DD Kisan पर।
ब्रेक के बाद दूरदर्शन किसान पर आप सभी का फिर से स्वागत है। वाद संवाद में आज हम चर्चा कर रहे हैं किसान कॉल सेंटर के बारे में। विषय है मैं किसान बोल रहा हूं और बहुत सारे किसान यहां पर मौजूद हैं जो किसान कॉल सेंटर का लाभ उठाते हैं। ब्रेक पर जाने से पहले हमने उनके अनुभवों को जाना। आइए एक बार फिर से उनका रुख करते हैं और जानते हैं कि वो और बेहतर के लिए किस तरह की मांगे रखते हैं। अब आप बताएं अपने सुझाव या फिर और क्या हो किसान कॉल सेंटर में ताकि आप लोग को और ज्यादा लाभ हो सके। तो कुछ सवाल अगर इस तरह से आप पूछना चाहेंगे या सुझाव देना चाहेंगे, अपना हाथ खड़ा कर सकते हैं। जी, अपना सवाल पूछें आप। हम्म, कृपया खड़े हो जाएं अपनी जगह पर और अपना सवाल पूछ सकते हैं आप।
मैं जिला मैं जिला गुरुग्राम गांव लाला खेड़ली से बोल रहा हूँ और मेरी जो किसान कॉल सेंटर से जो ये सेवा जुड़ी है, जब से मेरा बहुत फ़ायदा इससे हुआ है।
हम्म। हम्म। जी। जी, जी।
प्रधानमंत्री अटल बिहारी जी ने जो ये शुरुआत की है, क्योंकि जब भी हम कोई यंत्र कृषि का खरीदते हैं तो 50% सब्सिडी से हमें वो मिलता है और दवाइयाँ दवाइयाँ हमें सब्सिडी से मिलती है।
हम्म। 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 हम्म।
और <clears throat> जो भी रोग हमारी फसल में लगता है तो वो रोग की हमें जानकारी किसान काल सेंटर से मिलती है।
हम्म। जी जी।
तो उससे हमें समय समय पर जो विशेषज्ञ हैं हमारे, जब भी हम फ़ोन करते हैं जब भी तुरंत हमें जानकारी मिल जाती है।
हम्म। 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 जी बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छी बात है। और कुछ बताना चाहेंगे आप अपने अनुभव के बारे में?
मेरा नाम रामकृष्ण यादव, गांव ताजनगर, जिला गुड़गांव है।
हम्म। जी।
मैं ने इसको वहाँ से काफ़ी ज्ञान प्राप्त किया है।
हम्म।
जो सबसे ज़्यादा जो मुझे फ़ायदा हुआ है वह जैविक खाद से के बारे में है।
हम्म। जी।
जैविक खाद का किसानों को बहुत ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये जो केमिकल हैं इसको बिल्कुल कम करना चाहिए।
हम्म।
मेरे पास पिछले साल मैंने गेहूँ बोए थे, उसमें गेहूँ बिल्कुल ही कमज़ोर थे।
हम्म। हम्म।
मैं ये समझता था कि गेहूँ ख़त्म होंगे, लेकिन तरल जैविक खाद लिया मैंने, पूछा, उन्होंने तरल जैविक खाद की सराहना की, मैंने वह डाला।
हम्म। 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 हम्म।
उस डालने के बाद गेहूँ अच्छे हो गए और अच्छी फसल हुई।
जी। जी।
तो जैविक खाद बहुत ही ज़रूरी है और एक ये सागरिका, ये भी बहुत फ़ायदेमंद है, तो खेती में इनका प्रयोग करना चाहिए।
हम्म। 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 जी। बिल्कुल, तो ये नए नए प्रयोग हो रहे हैं और जैविक खेती से भी किसान जुड़ना चाह रहे हैं। आप क्या बताना चाह रहे हैं? जी।
मेरा नाम विजयपाल, मैं गांव ताजनगर, जिला गुरुग्राम से बोल रहा हूँ।
हम्म। हम्म हम्म।
मैंने कॉल सेंटर में कॉल कर करके अपने उपज का सही दाम का कब बेचना चाहिए, कब नहीं बेचना चाहिए, इसका पता किया और इससे मैं मुनाफे में कमाता हूँ। मेरे किसान भाइयों से ये अपील है कि अपने पड़ोसी के फ़ोन से भी कि Kisan Call Centre में कॉल करके अपने बार फसल के बारे में, अपने पशु के बारे में अच्छी अच्छी जानकारी लेनी चाहिए। Kisan Call Centre एक अच्छा माध्यम है किसान की आमदनी के लिए।
हम्म। जी बिल्कुल, तो ये बहुत अच्छी बात कही है। इधर भी कुछ किसान मौजूद हैं, कुछ कहना चाहेंगे आप? हम्म।
धन्यवाद, आप लोगों ने किसानों को सम्मानित किया तो इससे हम लोग बहुत गौरव महसूस कर रहे हैं कि आपने हमें ऐसा सम्मान दिया, यहाँ पे बुलाया, उसके लिए मैं सभी को धन्यवाद देता हूँ।
जी धन्यवाद। हम्म।
मैं, मेरा नाम यशवीर सिंह, गांव नयाबास, डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश।
हम्म। हम्म।
मैं मूल रूप से खेती से जुड़ा हुआ हूँ।
हम्म। हम्म।
मैं गन्ने की, धान की और आलू की खेती अक्सर करता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं हफ्ते में एक बार, दो बार कम से कम अवश्य कॉल सेंटर से फ़ोन करता हूँ और जानकारी लेता हूँ।
हम्म। हम्म। ठीक है।
मैं मौसम की भी जानकारी लेता हूँ, जैसे दलहन फसल में पानी लगाना है, नहीं लगाना, क्योंकि अगर दलहन फसल में पानी की कम आवश्यकता होती है और हमने आज सिंचाई कर दी और आज ही बारिश हो गई तो उससे नुकसान होगा।
हम्म। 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 अच्छा, एक मिनट रुक जाइएगा। नहीं नहीं, उनको थोड़ा सा उधर साइड कर दिया था इसीलिए।
अच्छा ठीक है, thank तो मौसम की जानकारी अक्सर करता रहता हूँ मैं कि मौसम में बारिश आनी है नहीं आनी।
हाँ। हम्म।
और जैसे हम आलू की फसल बोते हैं तो आलू की फसल में एक पाला, जैसे रात को पाला गांव की भाषा में हम बोलते हैं पाला पड़ता है, अगर रात को पाला पड़ता है तो सुबह को आलू खत्म हो जाता है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म।
तो मैं अक्सर जाड़ों में उसकी जानकारी करता हूँ कि भाई आज पाला तो नहीं पड़ने वाला, अगर पाले की संभावना होती है तो उसमें तुरंत सिंचाई, हल्की सिंचाई करते हैं ताकि पाले का असर उसमें कम हो।
हम्म।
तो मौसम की बहुत अच्छी जानकारी हमें उससे होती है।
ठीक। हम्म। हम्म।
और फसल बोने से पहले बीजों की भी हम जानकारी करते हैं कि नया बीज कौन सा है, अच्छा बीज कौन सा बोना चाहिए।
हम्म।
हम पहले धान की बुआई करते थे, धान का जो बीज बोते थे पंद्रह सौ इक्कीस बोते, बारह बारह सौ इक्कीस बोते थे या पूसा वन बोते थे या और, लेकिन उसके बाद में हमने जानकारी करी कि कम समय में कम पानी में कौन सा धान बोना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल, यानी कि उन्नत किस्मों की जानकारी भी आप लोगों को मिल गई है।
तो उन्होंने पंद्रह जीरो नौ की हमें जानकारी दी जो बहुत कम समय में पकता है।
हम्म।
उसके कटने के बाद में हम आलू भी बो देते हैं, आलू काट के गन्ना बो देते हैं।
ठीक है जी
इससे हम काफ़ी जो हमें फायदा हुआ।
बिल्कुल, आइए कुछ और किसानों से यहाँ पर बात कर लेते हैं।
और मैं सभी किसान भाइयों से अनुरोध करूंगा कि वो भी काल सेंटर से इसका फायदा उठाएं।
जी जी बिल्कुल, और बेहतर हो ये कॉल सेंटर की सुविधा, इसके लिए कौन क्या बताना चाहेंगे?
धन्यवाद।
कोई सुझाव कि और बेहतर किस तरह से किया जाए, किसी तरह की समस्या कभी आई होगी बातचीत में तो फिर कैसे किया जाए, कुछ कहना चाहेंगे? जी
मेरा सुझाव ये है जी,
हाँ, एक मिनट, एक मिनट रुक जाइएगा, मैं पूरा ही घूम गई। <laughs> ठीक है। हम्म।
मेरा सुझाव ये है कि जैसे हमारे मोबाइल पे मैसेज आता है कि भाई मौसम ऐसा इतने दिन रहेगा, ख़राब ही रहेगा, ऐसे ही फसलों अनुसार जब जो फसल आ रही हो उस फसल में जो बीमारियां हैं उनके बारे में भी अगर दवा के बारे में जानकारी देते रहें तो ज़्यादा बढ़िया रहे, क्योंकि पूछने किसान को पूछने के बजाय अगर पहले ही जानकारी मिलती रहेगी उसी हिसाब से वो अपना दवाई डालेगा और अपना जो जी जी
हम्म। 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 जी। हम्म। बिल्कुल, कुकरेजा जी ने अभी जो बात की थी कि आप लोग तैयार हैं इसके लिए कि पहले से आपको बाजार भाव की जानकारी हो या मौसम की जानकारी हो, ये दे दी जाए।
जी हाँ जी, क्यों नहीं, ये बिल्कुल हम इसमें सहमत हैं, क्योंकि आदमी को जब पहले जानकारी मिल जाएगी तो उसी हिसाब से फिर आदमी अपनी तैयारी करेगा।
जी जी। हम्म। हम्म। जी बिल्कुल, तो बहुत ही अच्छा अनुभव है। एस पी सिंह जी, क्या कहना चाहेंगे आप किसानों के इन अनुभवों को सुनकर? काफी लाभ इन्हें हो रहा है किसान कॉल सेंटर के जरिए।
मैं वही कह रहा था, देखिए किसान सारे जितने भी हैं सब बड़े उत्साहित हैं।
हम्म।
किसान काल सेंटर से उन, उन, उन्हें जो लाभ मिला उसका जिक्र किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी इन्होंने अभी जो जिक्र किया कि एसएमएस के थ्रू उनको जानकारी मिल जाती है कि बारिश होने वाली है, मौसम कैसा रहेगा, उसकी जानकारी पहले अगर मिल जाए तो भला कौन ऐसा है कि जो आने वाली आफत और विपद या कोई मुश्किल या कोई फायदा, कौन फायदा नहीं उठाना चाहेगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
हमारे पास भी तमाम इंफॉर्मेशन आती है, उनके पास भी बैंक से इंफॉर्मेशन आती है, तमाम, तमाम कंपनियां फायदा पहुंचाने के लिए अपने अपने तरीके का प्रचार प्रसार करती हैं।
हम्म। हम्म।
तो मेरा मानना है कि जैसे मौसम विभाग है, मौसम विभाग बिना किसी लाग लपेट के KCC से अलग, बिल्कुल इस किसान, किसान काल सेंट-, काल सेंटर से अलग एक अलग एसएमएस भेजता है सारे किसानों को।
हम्म। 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 जी।
वो उसमें मौसम की जानकारी पहले से ही प्री देता है एसएमएस के थ्रू।
हम्म। हम्म।
मैं यही तो सुझाव दे रहा था कि अगर इसको एसएमएस के थ्रू उनको जानकारी दे दी जाए कि जिसे सपोज कि किसी ब्लॉक से दो तीन फोन आ गए, लगातार दो तीन किसानों ने दिया कि हमारे यहाँ ये, ये मुश्किलें आ रही हैं, तो निश्चित रूप से उस ब्लॉक में, उस एरिया में वो कोई ना कोई प्रॉब्लम है।
हम्म। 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 हम्म।
उस पर किसान, उस पर वैज्ञानिक या जो बैठे हुए लोग हैं उसको लो, एक लोकलाइज करके स्थानीय स्तर पर यह इंफॉर्मेशन उस एरिया में दी जा सकती है, क्योंकि इनके पास ये डाटा बैंक है कि वहां कितने किसान रहते हैं, क्या क्या किस तरह की खेती होती है, जैसे गन्ने की खेती होती है, आलू की खेती है, तो ये सब बेल्ट है।
जी जी। हम्म। बिल्कुल।
तो जहां आलू की बेल्ट है उसमें पहले इंफॉर्मेशन पहुंच जानी चाहिए कि पाला पड़ने वाला है, आप हल्की सिंचाई कर दें या धुआं लगा के कुछ जैसे बचा, जो भी बचाव के साधन है वो उनको बचाया जा सकता है, बताया जा सकता है।
हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
और किसान खुद भी परंपरागत
हम्म। तो सुनेजा जी, जैसा कि आपने बताया था कि वर्गीकरण अब किया जा रहा है, जिस जिस तरह के कॉल्स आ रहे हैं, तो क्या इस तरह से किस तरह की खेती किस बेल्ट में होती है, क्या उसे भी चिन्हित किया जा रहा है अलग-अलग, ताकि उनको उस हिसाब से जानकारी दी जा सके?
देखिए, हमारी जो खेती है उसके लिए हमारे एग्रो इकोलॉजिकल सिचुएशन और एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स हैं और हमने एम किसान पोर्टल के माध्यम से जो कृषि के विशेषज्ञ हैं वो उन एग्रो इकोलॉजिकल सिचुएशन और जोन के हिसाब से पहले ही एडवाइजरीज किसानों को भेजते हैं।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
एम किसान पोर्टल में इसकी डॉक्यूमेंटेशन भी की जाती है, इसका डाटाबेस भी है और किसानों को उनकी फसलों संबंधी उस एरिया में क्या फसल उगाई जाती है, उन फसलों में कब सिंचाई की जानी है, उनके बीज कहाँ से मिलेंगे, उनके बाकी जो सुविधाएं हैं फर्टिलाइजर या और चीज़ें जो हैं वो कहाँ से और कब किस दर पे मिलेंगी, इस बारे में एडवाइजरीज जारी की जा रही हैं और वो किसान बताएंगे आपको कि उन्हें इस तरह की जानकारी पहले से ही प्राप्त हो रही है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी कुकरेजा जी, बताएं आप, अब तक ये सफर के दौरान किस तरह के खास तौर पर उतार चढ़ाव देखा है किसान काल सेंटर ने, उसे और बेहतर करने के लिए क्या प्रयास हो रहे हैं?
धन्यवाद। ये सचमुच एक ऐसा विषय है जो बहुत ही गंभीर विषय है और किसानों के साथ किसानों की जो समस्या है हम सब जानते हैं कि बहुत गंभीर समस्या है और सरकार का जो निर्णय कि उनकी आय को दुगना करना है इस उसमें, तो मैं समझता हूँ किसान काल सेंटर भी इसमें एक बहुत ज़िम्मेदारी के साथ उसको हमें काम करना है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है कि टेक्नोलॉजी का जो यूज़ है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और हमारी कोशिश यही है कि आने वाले समय में हम उसको और धीरे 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 बढ़ाएं।
हम्म। हम्म।
इनका हम जैसे जैसे ये अडॉप्ट करते जाएंगे टेक्नोलॉजी को, हम उस तरफ बढ़ते जाएंगे और शायद यही तरीका है कि हम अपने हम सब अपने प्रयास में सफल हो सकते हैं।
जी। जी। हम्म। जी बिल्कुल। तो किसानों की आमदनी दुगनी करने का लक्ष्य है एस पी सिंह जी, और इसके लिए कई तरह से प्रयास किए जा रहे हैं, उसमें किसान काल सेंटर भी एक भूमिका निभा सकता है।
किसान काल, काल सेंटर बेहतरीन काम कर रहा है। जब उस जमाने में सोचिए जब कोई फोन नहीं होता था, तमाम तरीके की वीडियो कॉलिंग की सुविधा नहीं थी, ढेर सारी अव्यवस्था, मतलब बस सिर्फ फोन होते थे, लैंडलाइन पे भी लोगों को जानकारी दी जाती थी।
हम्म। जी जी। हम्म।
लेकिन अब तो हर हाथ में मोबाइल आ गया, तो ये जानकारी बड़ी आसानी से उन तक पहुंचाई जा सकती है।
लेकिन एम पोर्टल पर मैडम कह रही थी, एम पोर्टल की जानकारी को किसान अभी डाउनलोड करके देख ले, ये संभव नहीं है।
हम्म।
यहाँ बैठे हुए किसान, हमें नहीं लगता कि दो चार को छोड़ दिया जाए, मैं नहीं कहता कोई नहीं करता होगा, लेकिन ढेर सारे किसान ऐसे हैं जो पोर्टल पे जाके जानकारी ले लें, ये संभव नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म।
यही तो जरूरत है कि किसान काल सेंटर के थ्रू जो एम पोर्टल पे जानकारी होती है उनको छोटे-छोटे पीस में उनको एसएमएस के थ्रू या टेलीफोन के थ्रू या कॉल बैक करके उनको बताया जा सकता है कि यह भी जानकारी आपको, कोई एक जानकारी मांगता है तो उससे एडिशनल जानकारी भी दी, दी जा सकती है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
धीरे धीरे उनको आप अपग्रेड करेंगे, क्योंकि जिस तरह से टेक्नोलॉजी बढ़ती है उस तरह से हमें और आपको बढ़ना होगा।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
किसान को भी जागरूक करना होगा, किसान को नाइट्रोजन भी बताना होगा, लेकिन यूरिया भी बताना होगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अब हो सकता है आने वाले दिनों में यूरिया को समझ जाए कि यूरिया में नाइट्रोजन होता है।
हम्म।
हम्म।
जी, जी।
दूसरा, किसान को हमें देखिए, किसान तब जो किसान था और अब किसान नहीं है, बिल्कुल सही साहब हमारे जेएस ने कहा कि भारत सरकार के अधिकारी हैं, इनको पूरी जानकारी होगी।
हम्म। हम्म।
एक आंकड़ा यह भी है कि इस देश के किसान कभी जूनियर हाई स्कूल से नीचे के ही शिक्षा दीक्षा का स्तर था, आज स्थिति बदल गई है,
हम्म। बिल्कुल।
बदल
हम्म।
ग्रेजुएट ज्यादा है,
हम्म।
हम्म।
ग्रेजुएशन करने वाले जो किसान हैं उनकी संख्या ज्यादा है, पढ़े लिखे हैं, लेकिन हमें उनसे यह अपेक्षा करना कि वो पोर्टल पे जाके अभी देखने लगेंगे वो सारे के सारे, हाँ धीरे धीरे करेंगे, पोर्टल पे डाली जानकारी डाली जानी चाहिए, लेकिन वो जानकारी उनको एसएमएस के थ्रू, टेलीफोन के थ्रू, अपने काल सेंटर के थ्रू उन्हें जानकारी दी जानी चाहिए।
हम्म। ठीक है। हम्म। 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 जी, जी, बिल्कुल। ठीक है, जैसे बोरठाकुर जी ने कहा कि अलग-अलग माध्यम है और उस माध्यम से भी उनको जानकारी दी जा रही है और किसान कॉल सेंटर तो है ही जिससे काफी किसान लाभ उठा रहे हैं। बोरठाकुर जी, आपने सुना कि कितने किसानों ने अपने अनुभव यहाँ पर बताए, उन्हें कितना फायदा हो रहा है, साथ ही आपको कुछ सुझाव भी मिले हैं इस कार्यक्रम के दौरान। ऐसे में अब आप किसानों को क्या कहना चाहेंगे कि और इस सरकार की तरफ से किसान कॉल सेंटर को बेहतर बनाने के लिए और क्या किया जा रहा है ताकि और ज्यादा किसान जुड़ सके इस सुविधा से?
ये अभी जो किसान लोग से हम सुना उससे बहुत अच्छा लगा कि उन लोग को लाभ हो रहा है।
जी। हम्म। जी।
तो निश्चित रूप से हमें आगे भी देखना है, आगे भी इसको ज़्यादा बेहतर करना चाहिए।
हम्म।
अभी जैसे हमने बताया था कि अभी फोर्टीन चौदह प्लेसेस में हम लोग का कॉल सेंटर है, अभी हम लोग और सात सेंटर में बाहर रहे हैं, मतलब ट्वेंटी वन सेंटर में होगा।
हम्म। ठीक। हम्म। हम्म।
हम लोग वो भाषा पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं।
जी।
अब जैसे पता है हम लोग टेक्नोलॉजी पर भी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा और हमको किसान कॉल सेंटर है, एम किसान है, Doordarshan है, DD Kisan है, सबको एक इंटीग्रेटेड करके सुविधा देना पड़ेगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
मतलब किसान जहाँ से चाहे उधर से उसको सुविधा मिल जाए।
जी। हम्म। बिल्कुल, जानकारी का अभाव ना हो किसानों को।
किसी को अगर प्रीफरेंस एम किसान पे है ठीक है, किसी को किसान कॉल सेंटर पे है, सब अगर इंटीग्रेटेड हो जाएगा तब ये आ, आ, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा।
हम्म। ठीक है। जी।
तो मैं तो चाहता हूँ कि हम लोग का जितना किसान लोग हैं, ये हम लोग किसान कॉल सेंटर के जरिए जो सुविधा उपलब्ध कराए रहे हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाए, उसको पॉपुलर करे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप अगर किसान कॉल सेंटर से पहले परिचित नहीं है, अभी ये टोल फ्री है, कोई पैसा देना नहीं पड़ता है फ़ोन करने में।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
आपको one eight double zero one eight zero one five five one इसी फ़ोन में कोई से भी फ़ोन करिए, आपको जवाब मिलेगा।
जी। हम्म।
और आप इसका अगर लाभ उठाए, अभी भी उठा रहे हैं तो आपका पड़ोसी को बोलिए, सामने वाले को बोलिए, गांव वाले को बोलिए कि वो लोग भी कॉल करें।
हम्म। जी जी। जी बिल्कुल, और हमें भी उम्मीद है कि जिस तरह से इस कार्यक्रम में सभी किसानों ने अपने अनुभवों को साझा किया है और बताया है कि किस तरह से किसान कॉल सेंटर का फायदा उन्हें मिल रहा है, इसे सुनकर बाकी किसान जो नहीं जुड़ पाए हैं वो भी जरूर जुड़-, जुड़ेंगे। तो हमें उम्मीद है किसान कॉल सेंटर का प्रयोग और अधिक किसान करेंगे और वहां मिलने वाली जानकारी का पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। इसी के साथ वाद संवाद में भाग लेने के लिए सभी मेहमानों का बहुत बहुत आभार। अब मिलते हैं अगले सप्ताह फिर किसी नए विषय पर करने वाद संवाद। आप बने रहें दूरदर्शन किसान पर। नमस्कार।